जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस क्वेश्चन एयर प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। और ये नाम सुन के थोड़ा कंफ्यूजन आया होगा दिमाग में, थोड़ा कंफ्यूज हुए होंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना है, आसानी से समझते हैं। जो Question Session Program YouTube में चल रहा है, हफ्ते में चार दिन, सब्जेक्ट वाइज Topic wise वो वैसा ही चलते रहेगा, उसी पे ही आधारित है आपका क्वेश्चन एयर प्रोग्राम, जो कि सिर्फ और सिर्फ मिलेगा हमारे यूट्यूब हमारे Competition Community के मोबाइल ऐप में और Competition Community के वेबसाइट में। अब इसको एक्सेस करने का तरीका भी समझाता हूं, लेकिन उससे पहले याद रखना है इसके फायदे क्या है। इसमें आपके परफॉर्मेंस नजर आएंगे, वो कुछ इस प्रकार से होंगे। देखिए कि जो बच्चा पूरे हफ्ते चार दिन अच्छा परफॉर्म करता है और फर्स्ट रैंक में आता है, तो याद रखिएगा उस बच्चे को मंथली करंट मैगजीन जो है, करंट मैगजीन जो मंथली होती है हमारी आती है Competition Community की, वो मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, ई बुक रीडर के माध्यम से। उसके बाद यहाँ देखिए कि जो बच्चा अगर पूरे महीने भर में परफॉर्म करता है तो उसको पांच टेस्ट सीरीज जो कि आगे आने वाली प्रीलिम्स के लिए Competition Community में हो रही है, तो आपको वो उसका एक्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा जो बच्चा परफॉर्म करेगा। अब समझते हैं कि ये प्रोग्राम कैसा होगा। तो याद रखिएगा जो बच्चा दो अगर पांच क्वेश्चन सही बनाता है तो उसे दो स्टार मिलेंगे, जो बच्चा सात क्वेश्चन सही बनाता है तो उसको थ्री स्टार, दो बच्चा नौ क्वेश्चन आपका सही बनाता है तो उसको फोर स्टार, जो बच्चा दस के दस सही क्वेश्चंस बनाता है तो उसे फाइव स्टार मिलेंगे। इसी के अकॉर्डिंग ही आपका जो है मेजरमेंट सारा होगा, then उसके बाद आपका रिजल्ट रिलीज किया जाएगा, ठीक है। और याद रखना है छात्रों कि अगर मोबाइल ऐप डाउनलोड करने के माध्यम से किसी प्रकार से समस्या होगी तो आप Question Session Program में यहाँ देख सकते हैं। Question Session Program के नीचे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका मोबाइल ऐप का लिंक दिया हुआ है, उसे क्लिक करेंगे। Then आप गूगल स्टोर में जाएंगे, गूगल स्टोर में डाउनलोड करना होगा उसे, और डाउनलोड करने के पश्चात आपका क्या होगा, उसमें लॉगिन करना होगा। और लॉगिन करने के पश्चात आप देखेंगे कि सामने में आपको क्वेश्चन एयर प्रोग्राम दिखाई देगा। अब जो है आपके लिए चैलेंज आता है, आप दस में से दस क्वेश्चन अगर सही बनाते हैं और आपका अगर आप परफॉर्म करते हैं तो आपको वेबसाइट में आप दिखे जाएंगे, आपका नाम शो करेगा उसमें, ठीक है। जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और हमेशा आप लोगों से कहता हूं और कहते रहूंगा कि अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखिए और साथ में उसे एक युद्ध स्तर पर लेके जाइए, ताकि परीक्षा का दौर चल रहा है, आप जो आपका उद्देश्य है, आपका एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस का जो सपना है वो आप अच्छी तरह से पूरा कर सकें। बहरहाल आप लोगों के लिए एक शुभ वचन और शुभ वचन और शुभ विचार लेके आता हूं जो कि इस प्रकार से है। ये पर इन पर्सनालिटी को आप अच्छी तरह से जानते हैं जो कि जैन धर्म आज हम पढ़ने वाले हैं। तो महावीर स्वामी के बारे में पढ़ना सबसे ज़्यादा है क्योंकि प्रश्न अधिकतर यहीं से पूछे जा रहे हैं, तो इनके बारे में तथ्य देखते हैं। उससे पहले इनकी जो वाणी है, इनके जो बोल हैं वो कह सबसे पहले समझते हैं, जो कि हमारे लिए हमारे जीवन में उपयोग करने के लिए बहुत ज़रूरी है परीक्षा के दृष्टिकोण से। ऐसा नहीं, मैं बार बार पिछली कक्षा में बोला था कि गौतम बुद्ध जी की जीवनी और बाकी सब सारी चीज़ों को सुनने के पश्चात ये नहीं है कि आप जो है संन्यासी बन जाएं। हमारा उद्देश्य क्या है, आपका एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस पाना। तो इसीलिए जो ये कह के गए हैं ये सारी पर्सनालिटी, उसको जो है हमें पॉजिटिव वे पे लेके अपने आचरण में लेके आना चाहिए। तो ये दिखाई दे रहा है स्वयं से लड़ो। यहाँ बात किस चीज़ की है, खुद से लड़ाई की। स्वयं से लड़ो, बाहर बाहर दुश्मनों से क्या लड़ना, बाहर दुश्मन बाहरी दुश्मनों से क्या लड़ना। वह जो स्वयं पर विजय प्राप्त कर ले उसे ही आनंद की प्राप्ति होती है, मतलब आनंद की प्राप्त हो जाती है। याद रखिएगा कि आप जब तैयारी कर रहे हैं तो आपको खुद से ही लड़ना पड़ा पड़ेगा और जितने भी कंटेंट्स हैं अपने दिमाग में आपको अपने चारों चक्षु खोल के अच्छी तरह से याद करने होंगे ताकि वो पेपर हॉल में आपको पिंच कर सके। और जब आप एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ले लेंगे तो आपको आनंद की प्राप्ति हो जाएगी। ठीक है, तो आइए आगे बढ़ते हैं। अब आनंद की प्राप्ति बोल के ये मत बोले सर गौतम बुद्ध के जो शिष्य का नाम आनंद रहा है तो उसकी प्राप्ति तो नहीं करनी। आनंद की प्राप्ति से आशय है कि आपको एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस लेना है। ठीक है, इतना ही समझे ज़्यादा बेहतर है। तो भारत का इतिहास हमारा विषय चल रहा है, प्राचीन पोर्शन कवर कर रहे हैं। जैन धर्म का भाग एक है, जो बेसिक सारी चीज़ें जाननी है वो आज इस सत्र में देखेंगे, छोटे से फॉर्मेट में देखेंगे, लेकिन सारी चीज़ें जो है परीक्षा उपयोगी है। तो आइए अच्छी तरह से समझते हैं। यहाँ दिखाई दे रहा है छात्रों आपको जो जैन धर्म जो है वो तीर्थंकरों में विभक्त है, मतलब कि तीर्थंकरों को मान मानने की या उनको पूजने की या उनकी सम्मान करने की परंपरा है इसमें। तो पहले तीर्थंकर रहे हैं आपके ऋषभ देव। ऋषभ देव सबसे पहले तीर्थंकर, इसका मतलब कि ऋषभ देव क्या रहे हैं, इसके संस्थापक रहे हैं। ठीक, उसके साथ याद रखना है कि इन्हें सांड से संबोधित किया जाता है, मतलब सांड इनका प्रतीक चिन्ह है। ठीक, उसके बाद यहाँ दिखाई दे रहा है आपको पार्श्वनाथ, पार्श्वनाथ जी की प्रतिमा दिखाई दे रही है, जिन्हें नाक से प्रदर्शित किया जाता है किया जाता है। तो यहाँ दिखाई दे रहा है इस प्रकार से, सांप है मत बोल दीजिएगा, सांप रख दिया गया है याद करने के लिए आप लोगों के लिए। तो ऋषभ देव को ऋषभ देव को किससे प्रदर्शित किया जाता है, सांड से प्रदर्शित किया जाता है। देन उसके बाद आपका पार्श्वनाथ जो कि ट्वेंटी थर्ड नंबर के आपके तीर्थंकर हैं, जो आपके आपके पार्श्वनाथ। उसके बाद आपका यहाँ दिखाई दे रहे हैं महावीर स्वामी जी, जो कि ट्वेंटी फोर्थ नंबर और लास्ट तीर्थंकर रहे हैं, जिन्हें सिंह से प्रदर्शित किया जाता है जाता है और इन्हीं के बारे में हमें अध्ययन करना है अभी। ऋषभ देव से याद रखना है कि ये संस्थापक रहे हैं आपके जैन धर्म के, और याद रखना है कि जो ट्वेंटी फोर्थ तीर्थंकर मतलब चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी, ये जो है वास्तविक संस्थापक रहे जैन धर्म में, जिसमें सबसे ज़्यादा भीड़ आई। दरअसल बात कुछ इस प्रकार की है कि ये जैन धर्म जो है वो बौद्ध धर्म से काफ़ी जटिल है। बौद्ध धर्म भी कुछ रूप से प्रकार से जटिल रहा है, लेकिन आपका उससे भी जटिल जो है आपका कौन सा धर्म रहा है, जैन धर्म रहा है। इसमें कहा गया है काया क्लेश के बारे में। काया क्लेश का मतलब होता है कि संसार की जितनी सारी चीज़ें हैं वो एक क्लेश के समान है, मतलब कि आपका नित्य है और मतलब सारी चीज़ों को त्याग कर देना चाहिए, जिससे कि हमें मोक्ष की प्राप्ति यानी कैवल्य की प्राप्ति हो सके। मोक्ष का वर्णन नहीं किया गया है, मोक्ष की जगह में किसका आपका उपयोग किया है, कैवल्य का उपयोग किया है। जब कोई भी तीर्थंकर कैवल्य की प्राप्ति कर लेता है तो उसे जिन कहा जाता है ना, कैवलिन भी कहा जाता है। तो इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखना है। आगे बढ़ते हैं।
उसके बाद महावीर स्वामी जी के बारे में अगर कहा जाए तो मैंने पिछली बार बताया था, पिछली कक्षा में पढ़े थे डिटेलिंग, तो इसे याद कर लीजिए या नोट कर लीजिए अपने कॉपी में, ठीक है। तो ये रहा कुछ इस प्रकार से कि महावीर स्वामी के पिताजी का नाम सिद्धार्थ, क्या बोला मैंने, महावीर स्वामी के पिताजी का नाम सिद्धार्थ। उसके बाद उनकी माताजी का नाम क्या रहा है आपका, त्रिशला, जो कि आपका चेटक गणराज्य चेटक की बहन रही है आपका लिच-, उसके बाद याद रखना है कि जो सिद्धार्थ रहे हैं, जो कि महावीर स्वामी के पिताजी रहे हैं, वो आपका जात्रिक गणराज्य के छत्री रहे हैं। तो यहाँ दिखाई देता है हमें कि गौतम बुद्ध, मैंने गौतम बुद्ध जी के बारे में जब मैंने पढ़ाया तो उसमें भी बताया कि उन्हें सारी सुख सुविधाओं से वो क्या थे, परिपूर्ण थे, सारी सुख सुविधाएं उनको मिली थी, लेकिन उसके बाद भी उन्होंने मंझिम प्रतिपदा यानी मध्यम मार्ग का उपयोग किया और आपका ज्ञान की प्राप्ति की। उसी प्रकार महावीर स्वामी भी जो रहे हैं आपके कौन रहे हैं, आपके एक राजकुमार के रूप में अपना जीवन यापन किए, लेकिन एक समय पश्चात तीस साल की उम्र में उन्होंने गृह त्याग कर दिया और आपका तीर्थंकर के रूप में सामने आए, ठीक है। उसके बाद याद रखना है इनकी बेटी का नाम प्रियदर्शिका रहा है और इनके जो दामाद रहे हैं वो आपके जमाली, जमाली ही जो है आपके महावीर स्वामी के क्या रहे हैं, आपके पहले शिष्य रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य याद रखना है, ठीक है। ये बेसिक चीज़ें हैं जो जिसको याद रखना हमें अनिवार्य है। महावीर स्वामी के जन्म से बहुत सारी जो है क्या बोलते हैं विवाद होता है इनके जन्म से, जैसे कि आपका पाँच सौ निन्यानवे दिखाई देता है कहीं, ठीक है, और आपका पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व। तो 540 ईसा पूर्व को थोड़ा सा प्रेफरेंस कम कर दिया गया है। दरअसल 540 ईसा पूर्व जो है आपका एनसीईआरटी में प्रेफरेंस दिया जाता था, लेकिन आपका 599 सही है, क्योंकि गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ बीसी में हुआ है, जो कि आपका इससे पहले महावीर स्वामी का जन्म हो चुका था और जैन धर्म जो है बौद्ध धर्म से भी आपका पुराना रहा है। मैंने बताया भी आपको कि जैन धर्म जो है उसमें जटिलता की वजह से ही जो है स्विच होने लगे, पलायन करने लगे लोग बौद्ध धर्म की ओर, ठीक है। तो ये जो है धार्मिक विकास के तौर पे सामने आया। हमें परीक्षा क्रैक करना है तो परीक्षा उपयोगी तथ्य हम देखते हैं। यहाँ दिखाई दे रहा है वहाँ महावीर स्वामी के जैन दर्शन का सिद्धांत, ठीक है। दर्शन के बारे में आपने मैंने आपको बताया, चिंतन मनन स्मरण द्वारा जो कि संकलन किए जाते हैं उसे दर्शन कहा जाता है। तो इस प्रकार है कि जैन धर्म निवृत्ति मूलक धर्म है जिसकी मान्यता रही संसार सारा दुखमय है, ठीक है। जैसे कि हमने बौद्ध धर्म में पढ़ा था, अगर कंपेयर करें तो बौद्ध धर्म में हमने पढ़ा कि सब्बम दुखम जो है क्या किनका सिद्धांत था, गौतम बुद्ध का सिद्धांत था। वैसे ही जैन धर्म कहता है सारी चीज दुख दुखमय है, जिसे काया क्लेश के रूप में हम प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ याद रख सकते हैं क्या, दुखमय के रूप में क्या याद रख सकते हैं, काया क्लेश, ठीक है। ओहो चलो भाई यहाँ लिख देते हैं, यहाँ लिख दे रहा हूँ भाई, है ना, काया क्लेश। सारी चीज़ें क्या है, दुखमय है, निरर्थक है, बिल्कुल हमें अहिंसा का मार्ग अपना के आपका कैवल्य मतलब आपका संलेखना विधि द्वारा, संलेखना विधि वो विधि है जिसमें कि जल और अन्न का सारा त्याग कर दिया जाता है और आपका कैवल्य की प्राप्ति यानी मोक्ष की प्राप्ति की जाती है। इस प्रकार से जैन दर्शन का सिद्धांत रहा है। संसार से मुक्त होकर दुखों एवं मुक्त हुआ जा सकता है, मतलब संसार से जितने अच्छी तरह से अगर मुक्त हो गए तो सारी दुखों से जो है मुक्त हुआ जा सकता है। दरअसल इसमें बल दिया गया है आत्मा पे और उसमें बल दिया गया था इच्छा पे। बौद्ध धर्म में इच्छा पे बल दिया गया और यहाँ जो है आपका आत्मा पे बल दिया गया है। तो आत्मा को इतना सता दो ना, इतना जो है आपका झिंझोड़ दो, ठीक है, इस वर्ड का उपयोग कर सकते हैं, झिंझोड़ दो सारा अन्न और जल का त्याग करके, जो कि आपका संलेखना विधि द्वारा, तो इससे क्या होगा, आपको मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी, मतलब कैवल्य की प्राप्ति हो जाएगी, ठीक है। लेखा फिर उसके बाद है, लेकिन जब किसी जीव का कार्यकाल शेष है तो जन्म और पुनर्जन्म के चक्र से मुक्त नहीं हो सकता। और ये कह रहे हैं कि अगर मान के चलो कि अगर किसी का अगर जीवन काल शेष है तो उसको जो है क्या करना पड़ेगा, संलेखना विधि करना पड़ेगा और आपका अन्न एवं जल का त्याग करना पड़ेगा। इसका मतलब ये है। और याद रखिएगा कि इसके द्वारा जो है वो क्या प्राप्त कर सकता है, मोक्ष की प्राप्ति या आपका कैवल्य की प्राप्ति कर किया कर सकता है। याद रखिएगा मोक्ष वर्ण का उपयोग नहीं किया गया है, शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। यहाँ जो है किसका शब्द का प्रयोग किया गया है, आपका कैवल्य शब्द का प्रयोग किया गया है, ठीक है। तो इस प्रकार से उसके बाद बौद्ध धर्म में हमने त्रिरत्न देखा था, बुद्ध धर्म और संघ, उसी प्रकार यहाँ भी त्रिरत्न है जो कि महावीर स्वामी द्वारा प्रतिपादित किया गया है, ठीक है। तो क्या है, सम्यक श्रद्धा, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। सम्यक श्रद्धा से आचरण है, तात्पर्य है सत्य में विश्वास रखना, मतलब कि आपका कि आप किसी भी परिस्थिति में हो, अगर आप अगर एक स्टूडेंट के तौर पे अगर समझें या इसे याद करने की कोशिश करें तो सम्यक श्रद्धा का, सॉरी सम्यक श्रद्धा का ही सही बोल रहा हूँ, सम्यक श्रद्धा का ही आपका उद्देश्य क्या है यहाँ कि आपको बिल्कुल ही अपने उद्देश्य के प्रति एकदम दृढ़ संकल्पित होना है, मतलब उद्देशित रहना है अपने प्रति। तो ये होती है श्रद्धा किसी के भी प्रति, ठीक है। तो उसे इधर इसे यहाँ दर्शाया गया है। सम्यक ज्ञान मतलब सत्य का ज्ञान, सही चीज़ पढ़ना है, मतलब अगर रिलेट करें तो सही चीज़ें पढ़ना है, अनर्थक चीज़ें नहीं पढ़ना है, ठीक है। सारी चीज़ें क्या पढ़ना है अकॉर्डिंग टू एग्जामिनेशन, ना कि आपका कुछ भी उल जलूल पढ़ रहे हैं इस टाइप का नहीं पढ़ना है। वैसे ही क्या बोल रहे हैं आपका सत्य का ज्ञान होना चाहिए, सारी चीज़ें सही रूप से पता होनी चाहिए। सम्यक आचरण, आचरण कैसा होना चाहिए आपका, सचरित्रता एवं सदाचरण का पालन करते हुए ब्रह्म जगत के विषय में दुख सुख भाव से उदासीन हो सम्यक आचरण। मतलब कह रहे हैं सीधा सीधा कि जो है आपका आचरण जो होना चाहिए वो इस प्रकार से होना चाहिए कि किसी भी प्रकार से आप क्या करें, अपने उद्देश्य के प्रति रहें। और जो है आचरण से तात्पर्य क्या है, आचरण मतलब कि आपका जो बिहेवियर है, तो आचरण जो है वो आपके किसके मोक्ष के प्रति होना चाहिए, कैवल्य के प्रति होना चाहिए, ना कि जो है दूसरे को लुभाने के प्रति। या हम अगर देख सकें तो स्टूडेंट लाइफ में ऐसा होता है कि 10-12 पेज पढ़ के या एक टॉपिक पढ़ के बहुत ही कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है और दूसरा पूछ रहे हैं कैसे यार, कैसे पढ़ रहा है, कैसे चल रहा है तेरा, है ना। तो ये नहीं, अपने प्रति ध्यान दीजिए, बार बार बोल रहा हूँ लड़ाई खुद से है। तो यहाँ याद रखना है क्या है आपका कि उस समय हमें क्या याद रखना है कि जो है हमारा आचरण सही है या नहीं है, हमारा पेपर उद्देशित हम मतलब पेपर के अकॉर्डिंग हम सारी चीज़ें कर रहे हैं कि आसपास की चीज़ों को लुभाने के लिए कर रहे हैं, इस टाइप का हमें सारी चीज़ों को याद रखना है और समझना है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, ये आशा करता हूँ समझ में आया होगा आप लोग को। उसके बाद यहाँ दिखाई दे रहा है ओहो, यहाँ से डिलीट कर देना है ना। यहाँ दिखाई दे रहा है आपको पंच महाव्रत, ठीक है। पंच महाव्रत यहाँ देखें आप तो पांच प्रकार के व्रत रखे जाते थे, मतलब रखे जाने का प्रतिपादन किया महावीर स्वामी, जो कि इस प्रकार है: सत्य कहना है, अहिंसा नहीं करना है, अस्तेय मतलब कि <clears throat> कुछ भी नहीं बोलना है, ठीक है, झूठ नहीं बोलना है, अपरिग्रही और ब्रह्मचर्य, घर से बाहर निकलना है और ब्रह्मचर्य का पालन करना है। इस प्रकार के पंच महाव्रत है जिससे कि आपका कैवल्य की प्राप्ति होगी और आपका जो है आप एक प्रकार से तीर्थंकर बन जाएंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ बात इस चीज़ की है, अगर इसका जीवन में अपने उपयोग करें अपने परीक्षा के दृष्टिकोण से, तो बिल्कुल जो है आप अच्छी तरह से अपने उद्देश्य की प्राप्ति कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद <clears throat> ये जो है उपरोक्त चार व्रत जो है, ऊपर के चार व्रत यश याद रखना है इसे, ये जो चार है ऊपर के, इसे जो है पार्श्वनाथ द्वारा प्रतिपादित किया गया था। ब्रह्मचर्य का जो है इन्हें महावीर स्वामी ने इसमें एंट्री कराई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं आइए। उसके बाद जो है स्यादवाद या अनेकांतवाद किसे कहा जाता है, तो देख सकते हैं इसे सप्तभंगनी भी कहा जाता है। ये सांख्य, ये जो है संख्या में सात है टोटल, ठीक है, है या नहीं है इस प्रकार के तथ्य है, बिल्कुल याद करिए इसे, समझने योग्य थोड़ा बहुत है जो कि आपका परीक्षा के उपयोगी नहीं है, तो इसलिए मैंने यहाँ नहीं रखा है। स्यादवाद का मतलब होता है सापेक्षता का सिद्धांत, बिल्कुल कमेंट में बताएंगे कि सापेक्षता का सिद्धांत क्या होता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अनिश्वरवाद रहा है, है ना, यहाँ जो है क्या है बोल रहे हैं, सृष्टि जो है ईश्वर के द्वारा रचित नहीं की है, बिल्कुल जो है ये अनिश्वरवाद रहे हैं, मूर्ति पूजा में बल बिल्कुल नहीं दिया। लेकिन वर्तमान में अगर देखें तो दो भागों में विभक्त हो चुके हैं, श्वेतांबर और दिगंबर, जिसकी चर्चा सेकंड पार्ट में करेंगे अच्छी तरह से, तो याद रखना है। इसलिए अनिश्वरवाद रहा है। जैन मा-, मान्यता है कि संसार वास्तविक और परिवर्तनशील और शाश्वत है, बिल्कुल सही है कि वास्तविक है संसार और आपका परिवर्तनशील है और आपका, आपका शाश्वत है, बिल्कुल ही जो है आपका कोई किसी प्रकार का कोई लोभ प्रलोभ नहीं रखना है इसमें। यहाँ आए हैं जीवन काटना है, उसके बाद मृत्यु हो जाएगी। आत्मा पे इनका विश्वास रहा है, तो आत्मा को मैंने बताया इस प्रकार से जो है आपका प्रताड़ित कर दिया जाए जिससे कि वो वापस जो है जीव ले, जीवन लेने का वो ना सोचे, ठीक है। तो पुनर्जन्म में भी ये विश्वास रखता है जैन धर्म, ठीक है। उसी प्रकार बौद्ध धर्म भी जो है पुनर्जन्म में विश्वास रखता है। आगे बढ़ते हैं। अगला है कर्मवाद। ये बिल्कुल कर्मवाद पे विश्वास रखती है, कर्म जैसा करेंगे वैसा हम भोगेंगे, इस प्रकार के तथ्य नहीं याद रखना है। तो कर्मवाद पे मतलब कि कार्य करने पे विश्वास रखता है, किस लिए मैंने बताया संलेखना विधि द्वारा जो है आपका कैवल्य की प्राप्ति कर, की जा सकती है, क्योंकि सारा संसार कैसे है, काया कलेशों में बंधा हुआ है, इसलिए तो क्या कहा गया है आपका कर्म पे ये आधारित है। उसके बाद क्या है अनेकात्मावाद। आत्मा पर विश्वास करता है, हर वस्तु आत्मा होती है, मतलब कि इवन ये भी है जैन धर्म के लोगों लोग जो है वो खेती किसानी नहीं करते, प्याज और लहसुन का सेवन नहीं करते, इस टाइप का मैंने सुना है, तो इसलिए मैंने बताया। और आपका जो है किसी भी जीव हत्या पे ये बल नहीं डालते, ठीक है। अपना ज्ञान प्रदर्शित नहीं करिएगा कि सर ऐसा क्यों है क्या है, हमें परीक्षा उपयोगी चीज़ों को याद रखना है बस। तो क्या बोला मैंने कि वस्तु का आत्मा, हर वस्तु की आत्मा होती है, आत्मा को असीम माना गया है, मतलब आत्मा को वापस पुनर्जन्म ना ले, इसीलिए जो है आपका संलेखना विधि की जाती है, ठीक है। उसके बाद है पुनर्जन्म में बिल्कुल विश्वास रखती थी, मैंने जैसे कि आपको बताया। आगे बढ़ते हैं, ये ये रहा आपका मोक्ष। मोक्ष से तात्पर्य है कैवल्य से, जिसको आप याद रख सकते हैं, ठीक है।
सॉरी, फिर उसके बाद है निर्वाण। निर्वाण क्या है? संसारिक बंधन से मुक्त निर्वाण कहलाता है, ठीक है। त्रिरत्न का पालन करके आपका संसारिक जीवन से जो है आपका ये आपका निर्वाण इस प्रकार से समझा जा सकता है कि संसारिक दुखों का अगर आपको त्याग करना है तो तीन आर्य तीन त्रिरत्न जो है जैन धर्म के, है ना, उसे आप क्या बोलते हैं, कर सकते हैं। इस प्रकार से समझाया गया है। काया क्लेश क्या है? बताया मैंने कि काया क्लेश मतलब कि आपका संसार की सारी चीज़ें क्या है, दुखमय है और निरर्थक है। कैवल्य क्या होता है? कैवल्य मैंने बताया कि कैवल्य की प्राप्ति आपका जब आप संलेखना विधि से सारी आपके पंच महाव्रत और बाकी सब सारी चीज़ें अच्छी तरह से कर लें, उसके बाद जो है आप कैवल्य की प्राप्ति करते हैं, जिन्हें कैवलिन या जिन कहा गया है, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है। यहाँ दिखाई दे रहा है ज्ञान प्राप्ति के बाद जैन मुनियों को कैवल्य प्राप्त होता है, ठीक। इस प्रकार से तथ्य याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ से प्रारंभ होता है हमारा प्रश्न सत्र, जो कि इस प्रकार से है। जैन धर्म के संस्थापक कौन है? तो पहले बताया मैंने, जैन धर्म के संस्थापक याद रखना है ऋषभ देव, ठीक है। तो याद रखना है जैन धर्म के संस्थापक ऋषभ देव है। अगर वास्तविक संस्थापक यहाँ लिया होता क्वेश्चन जो कि पूछा हुआ है SSC में, वास्तविक संस्थापक है आपका आपके महावीर स्वामी, जो कि चौबीसवें तीर्थंकर है। फर्स्ट तीर्थंकर कौन है? ऋषभ देव। उसके बाद है महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो याद रखिएगा महावीर स्वामी का जन्म कुंडग्राम में हुआ था। इसे याद रखना है, कुंडलवन याद नहीं रखना है। कुंडलवन मैंने बताया कनिष्क ने चौथी बौद्ध संगीति कराई थी हंड्रेड एडी में, अश्वघोष और वसुमित्र के अध्यक्षता में, ठीक। तो यहाँ याद रखना है कुंडग्राम में इनकी इनका जन्म हुआ था। जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर जी का मोक्ष स्थान कहाँ स्थित है? याद रखिएगा पावापुरी में जो है इनका मोक्ष स्थान स्थित है। सीधा सीधा प्रश्न ऐसे आपको देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं आइए। उसके बाद याद रखना है तीर्थंकर शब्द संबंधित है। याद रखिएगा तीर्थंकर शब्द किससे संबंधित है? स्टार्टिंग में बताया मैंने, जैन धर्म से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं आइए। अगला है हमारा जैन तीर्थंकरों के क्रम में अंतिम कौन था? याद रखिएगा चौबीसवें तीर्थंकर सबसे अंतिम तीर्थंकर कौन रहे आपके? महावीर स्वामी, ठीक है। पार्श्वनाथ कौन से रहे हैं? ट्वेंटी थर्ड रहे हैं। ऋषभ देव जो है आपके फर्स्ट तीर्थंकर रहे हैं। तो इस प्रकार से याद रखना है, इन्हीं के बारे में पढ़ना है, यहीं से क्वेश्चन पूछता है, ज़्यादा डिटेलिंग में वन डे एग्जाम से नहीं पूछता, ठीक। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, जैन धर्म के पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? याद रखिएगा कैवल्य जो है पूर्ण ज्ञान का शब्द है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ये। अगला है महावीर स्वामी को किस नदी के तट पर ज्ञानोदय ज्ञानोदय ज्ञान की प्राप्ति हुई, यानी ज्ञानोदय प्राप्त हुआ था? याद रखिएगा रिजु पालिका नदी के तट पे आपका किनके महावीर स्वामी को आपका ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। इस प्रकार के तथ्य याद रखना है, ठीक। आगे याद आगे बढ़ते हैं। त्रिरत्न सिद्धांत सम्यक धारण, सम्यक चरित्र एवं सम्यक ज्ञान, बिल्कुल सही, सम्यक श्रद्धा, सम्यक आचरण, सम्यक ज्ञान। तो ये क्या बोल रहे हैं? धर्म की महिमा है वह है, याद रखिएगा जैन धर्म है, बुद्ध का बोलता है तो बुद्ध धर्म संघ, और आपका इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़े, जैन धर्म का आधारभूत बिंदु है, याद रखिएगा जैन धर्म का आधारभूत बिंदु अहिंसा रहा है, याद रखिएगा अहिंसा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ये।
उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा धर्म विश्व के विनाशकारी प्रलय की अवधारणा में विश्वास नहीं करता? विश्व की विनाशकारी प्रलय अवधारणा का मतलब यह है कि आपका अगर देखें तो बौद्ध धर्म में भी विनाशकारी प्रणय की अवधारणा प्रलय की अवधारणा है, जैन धर्म में नहीं है। हिंदू धर्म में जो है प्रलय की अवधारणा है, प्रलय आएगा इस टाइप के उद्देश्य से बहुत सारे कल्कि अवतार और ये सब चीज़ है जो धार्मिक अवधारणाएं हैं, जिससे कि क्या बोलते हैं आपका संबंधित है, मानती है, हिंदू हिंदू धर्म मानता है इसे, ठीक है। अगर ग्रंथिक रूप से पढ़े होंगे तो आपको इसकी पहचान होगी, ठीक है। यूट्यूब में मत देखिएगा, खुद से पढ़ेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। इस्लाम धर्म में भी कयामत के ऊपर जो है विश्वास है, जिसमें कि आपका बहुत सारे मेहदी अलैहिस्सलाम और बहुत सारे चीज़, बहुत सारे जो है वो कयामत के समय में आएंगे, ठीक है। याजूज माजूज की घटना है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। लेकिन यहाँ दिखाई दे रहा है जैन धर्म, जैन धर्म में विश्व की विनाशकारी प्रलय की अवधारणा बिल्कुल नहीं है। तो इस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ये। उसके बाद है महावीर का प्रथम अनुयायी कौन था? याद रखिएगा मैंने बताया कि महावीर जी के जो दामाद रहे हैं जमाली, वो की प्रथम अनुयायी रहे हैं महावीर स्वामी के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ये। बौद्ध और जैन दर्शनों दोनों में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व समान है? ठीक है, ओके। देखिए आपका ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह मतलब घर त्याग करना, अष्टांगिक मार्ग, ठीक है, निर्वाण। निर्वाण जो है आपका दोनों में समान रहा है, याद रखिएगा दोनों में निर्वाण जो है समान रहा है। ब्रह्मचर्य में दोनों में समान के रूप से अगर देखें तो है, लेकिन याद रखिएगा सबसे बल जो पहला बल किस में जाना चाहिए? निर्वाण में जाना चाहिए। अपरिग्रही जो है वो तो आपका बहुत सारे धर्म में है और आपका जैन बौद्ध में भी है, लेकिन याद रखिएगा इसका आंसर जो है Vyapam द्वारा निर्वाण लिया गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए आगे बढ़ते हैं। किस जैन तीर्थंकर का उल्लेख ऋग्वेद में आया है? याद रखिएगा आपका ऋषभ देव, ऋषभ देव पार्श्वनाथ, पार्श्वनाथ, हाँ ऋग्वेद में जो आया है वो इस प्रकार से है। ऋषभ देव का उल्लेख जो है आपका ऋग्वेद में देखने को मिलता है, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद है आपका श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की विशाल प्रतिमा किसने स्थापित की है? अब जो है एडवांस लेवल में बढ़ रहे हैं हम, तो याद रखिएगा इसके बाद जो है हम जैन संगीति और आपके जो मगध साम्राज्य के राजाओं द्वारा जो है जैन धर्म में पार्टिसिपेशन, ये सारी चीज़ें हम इसके बाद कनेक्ट करेंगे। लेकिन याद रखिएगा श्रवण बेलगोला जो कि आपका कर्नाटक में स्थित है, बाहुबली की प्रतिमा, गुप्तेश्वर की प्रतिमा के रूप में जाना जाता है, वो है आपका संतावन फीट के, संतावन फीट की जो है आपकी इसकी हाइट है। इस प्रकार से याद रखना है। तो ये क्या है, चामुंडा राय द्वारा बनाया गया था, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य यहाँ कंप्लीट होते हैं। ये रहा आज का प्रश्न। यहाँ दिखाई दे रहा है कि प्रभागिरी जिनका तीर्थ स्थल है वो किसका है, आपको इसको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है। लास्ट में जो प्रश्न पूछा गया था उसका आंसर कुछ इस प्रकार से है। यहाँ देख सकते हैं निम्नलिखित में से कौन से बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों में समान रूप से विद्यमान है। तो जैन धर्म और बौद्ध धर्म में जो है आपका ये आंसर रहा है दो, तीन और चार। वेद प्रमाण के प्रति अनास्था रही है, कर्मकांडों का फलवत्ता निषेध रहा है, बिल्कुल सही। प्राणियों की हिंसा का निषेध रहा है, तो ये भी सही। तो दो, तीन, चार जो बच्चे आंसर दिए हैं वो बिल्कुल सही है। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा छात्रों, जय हिंद, जय भारत।